Hello students, myself ASHUTOSH SHARMA and welcome to our YouTube channel Sky Way Learning Hub. तो स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट और हमने आपको बोला था अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स। तो किसी भी मैट्रिक्स का एडजॉइंट कैसे निकालते हैं वो आज हम इस लेक्चर में कंप्लीटली पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिए। तो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स, किसी भी मैट्रिक्स का एडजॉइंट कैसे निकालते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक, ठीक है। तो सबसे पहले हम एडजॉइंट पढ़ने से पहले हम आपको बताएंगे दो टर्म आते हैं, एक तो सिंगुलर मैट्रिक्स आता है, ठीक है, एक आपका टर्म आता है सिंगुलर मैट्रिक्स का, ठीक। उसके बाद एक और टर्म आता है नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स। तो यहाँ पे दो टाइप की मैट्रिक्स होती हैं, एक तो सिंगुलर मैट्रिक्स होती है और दूसरी नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स होती है। अब दोनों के बीच में डिफरेंस क्या होता है वो हम जानेंगे। तो सिंगुलर मैट्रिक्स की अगर हम बात करें तो एक ऐसा डिटर्मिनेंट, सपोज that हमने कोई ए लिया, एक ऐसा डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स ए का जिसकी वैल्यू कैसी हो, जीरो हो। तो ऐसे डिटर्मिनेंट जिसकी वैल्यू जीरो होती है उन सारे डिटर्मिनेंट को हम क्या बोलते हैं, या उस डिटर्मिनेंट की जो मैट्रिक्स होती है उस मैट्रिक्स को हम क्या बोलते हैं, सिंगुलर मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये दो यहाँ पे टाइप की मैट्रिक्स होती हैं, एक सिंगुलर मैट्रिक्स और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स, क्योंकि आगे चल के आप जब इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स पढ़ेंगे टॉपिक तो वहाँ पे आपको ये यूज पड़ेगा, ठीक है। तो सिंगुलर मैट्रिक्स का मतलब जिसका डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो हो और नॉन सिंगुलर का मतलब जिस डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या हो, नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो नॉन सिंगुलर की अगर बात करें तो ऐसे डिटर्मिनेंट जिनकी value not equal to zero आती है उनको हम क्या बोलते हैं, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा कोई मैट्रिक्स ए का डिटर्मिनेंट है, इसकी वैल्यू अगर नॉट इक्वल टू जीरो आ रही है तो ये हमारा नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स काउंट की जाएगी, ठीक है। सपोज that आते हैं इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, फोर टू फोर टू, इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो है मीन्स इसकी जो मैट्रिक्स रही होगी फोर टू और फोर टू, तो ये हमारी कैसी हो जाएगी, ये हमारी सिंगुलर मैट्रिक्स हो जाएगी, ठीक है। ये सिंगुलर मैट्रिक्स हो गई। इसी तरीके से मैं एग्जांपल लूँ वन टू थ्री फोर, ठीक है, इसकी वैल्यू जरा निकाल के देखिए तो फोर वन जा फोर माइनस थ्री टू जा सिक्स, ये आ जाएगा माइनस का टू। तो इसकी वैल्यू क्या है, नॉट इक्वल टू जीरो है, not equal to zero, it means क्या है, ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बेसिक डिफरेंस होता है सिंगुलर मैट्रिक्स और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स के बीच में। अब हम जानेंगे एडजॉइंट हम किसी भी मैट्रिक्स का कैसे निकालते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमने दो चीज़ें आपको पढ़ाई थी। नंबर वन हमने आपको पढ़ाया था ट्रांसपोज, ठीक है, कि ट्रांसपोज कैसे निकालते हैं। तो ट्रांसपोज आपको पता ही है कैसे निकालते हैं कि रो और कॉलम्स को इंटरचेंज कर दीजिए, मीन्स रो वन को कॉलम वन से इंटरचेंज कर दीजिए और रो टू को कॉलम टू से इंटरचेंज कर दीजिए, रो थ्री को कॉलम थ्री से, अगर हमारी थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है, ठीक है। तो ये ट्रांसपोज निकालना आपको I hope अच्छे तरीके से आता होगा। दूसरी चीज़, हमने जो फर्स्ट लेक्चर लिया था उसमें हमने माइनर्स एंड कोफैक्टर्स भी पढ़ाए थे। माइनर्स में साइन का कोई भी डिपेंडेंसी नहीं रहती है, बट कोफैक्टर्स में हम साइन भी देखते हैं, साइन किस तरीके से अल्टरनेट तरीके से वहाँ पे रन करते हैं, plus minus plus minus row और कॉलम वाइज, ठीक है, वो भी रूल हमने आपको पढ़ा के रखा है। तो एक चीज़ आती है यहाँ पे कोफैक्टर, तो किसी भी मैट्रिक्स का कोफैक्टर कैसे निकालते हैं वो भी आपको अच्छे तरीके से पता है। अगर आप दोनों चीज़ें अच्छे तरीके से जानते हैं, अगर दोनों पे ही आपने वर्किंग कर रखी है, मैट्रिक्स चैप्टर में आप ट्रांसपोज निकालना भी जानते हैं, आप कोफैक्टर मैट्रिक्स भी निकालना जानते हैं, तो आप समझ लीजिए एडजॉइंट में कुछ नहीं रखा है, बिल्कुल सिंपल टॉपिक है, जस्ट एक सेकंड लगेगा इसको फिनिश करने में और ये ख़त्म टॉपिक, ठीक है। तो आपको I hope दोनों चीज़ें पता है। तो एडजॉइंट देखिए क्या होता है, एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स, किसी भी मैट्रिक्स का एडजॉइंट क्या होता है, ट्रांसपोज, ठीक है, transpose of a cofactor matrix, cofactor matrix. तो किसी भी कोफैक्टर मैट्रिक्स का अगर हम ट्रांसपोज ले लेते हैं तो वो हमारे रिजल्टेंट जो मैट्रिक्स होती है वही हमारा क्या बन जाता है, adjoint of that matrix. Simply कहने का मतलब ये है, नंबर वन हम क्या निकालेंगे, कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालेंगे, ठीक है, कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालेंगे। उसको निकालने के बाद हम क्या कर देंगे, उस मैट्रिक्स का हम क्या निकाल देंगे, ट्रांसपोज निकाल देंगे। और जब वो हमारा फाइनल रिजल्टेंट मैट्रिक्स बन के आएगी, उस रिजल्टेंट मैट्रिक्स को हम क्या बोलेंगे, adjoint of that matrix A, ठीक है। तो ये होता है एडजॉइंट निकालने का तरीका। अब एडजॉइंट अगर हम बात करें मैथमेटिकल टर्म में कैसे इसको रिप्रेजेंट करेंगे, तो adjoint of A is equal to <clears throat> हमारे पास ट्रांसपोज मैट्रिक्स आएगी A one one A one two, ठीक है, और A two one ए टू टू, ठीक, ये कोफैक्टर मैट्रिक्स हो गई। हमें क्या चाहिए, इसका ट्रांसपोज चाहिए, तो यही हमारी क्या होती है, Adjoint होता है। तो नंबर वन हम स्टार्ट करेंगे टू क्रॉस टू से, ठीक है। टू क्रॉस टू का एक एग्जांपल बताएंगे, उसके बाद थ्री क्रॉस थ्री का एक एग्जांपल बताएंगे, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि Adjoint हम कैसे निकालते हैं। तो स्टार्ट करेंगे हम टू क्रॉस टू मेथड से। तो टू क्रॉस टू की हमने कोई भी मैट्रिक्स ली है यहाँ पे, सपोज that one two three four, बहुत ही सिंपल से एग्जाम्पल्स हमने लिए हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए कि Adjoint कैसे निकालते हैं। वन टू थ्री फोर। अब हमें क्या निकालना है, इसका को फैक्टर मैट्रिक्स निकालना है, ठीक है। तो को फैक्टर मैट्रिक्स हम कैसे निकालेंगे आपको पता ही है। वन को हाइड करेंगे तो ये वन टू और वन थ्री हाइड हो जाएगा, बचेगा हमारे पास क्या, फोर बचेगा, ठीक। तो ये ए वन वन की वैल्यू हो गई। फिर हम सेकंड एलिमेंट पे जाएंगे, फर्स्ट रो का ये टू है, ठीक है। तो इसको हाइड करेंगे और ये फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम हाइड हो जाएगा, हमारे पास बचेगा थ्री, बट साइन इस बार कैसा हो जाएगा, माइनस का, तो ये माइनस का साइन हो गया, ठीक है। <clears throat> उसी तरीके से नीचे आएंगे हम सेकंड कॉलम, वो सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम में, तो ये थ्री एलिमेंट है, ठीक है। इसका कोफैक्टर निकालेंगे तो थ्री वन हाइड हो जाएगा और थ्री फोर हाइड हो जाएगा, तो हमारे पास बचेगा टू, ठीक है। तो ये टू कैसा होगा, ये भी इस बार माइनस का होगा, माइनस का टू हो जाएगा। और जब हम फोर का कोफैक्टर निकालेंगे तो सिंपली इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी, वो भी प्लस में, क्योंकि अल्टरनेट साइन चलते हैं, प्लस माइनस, ये प्लस ये माइनस, फिर ये प्लस था तो नीचे वाला भी माइनस, अब ये माइनस तो ये भी प्लस, ठीक है। तो इस तरीके से ये अल्टरनेट साइन चलते हैं कोफैक्टर में, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए। तो हमारे पास ये कोफैक्टर मैट्रिक्स निकल आ गई, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, Adjoint चाहिए इसका। तो Adjoint के लिए क्या कर देंगे, इसका ट्रांसपोज कर दीजिए। तो इसका जब हम ट्रांसपोज करेंगे तो ये क्या आएगा, फोर, ये माइनस थ्री, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, माइनस टू, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस का वन। तो यही हमारा क्या आ गया, Adjoint of Matrix ए। तो इस तरीके से हम Adjoint निकालते हैं किसी भी मैट्रिक्स का। अब यहाँ पे जो आपने रिजल्ट देखा, इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक रिजल्ट और निकल के आता है, जिससे कि आप टू क्रॉस टू की जितनी भी मैट्रिक्स हैं आसानी से उनका एक सेकेंड में Adjoint निकाल सकते हैं। कैसे, पहले तो हम ओरिजिनल मैट्रिक्स लिखेंगे वन टू थ्री फोर। अब हम इसका लिखेंगे Adjoint, ठीक है। अब हम क्या लिखेंगे इसका, Adjoint. तो Adjoint इसका लिखेंगे जब हम, तो Adjoint की वैल्यू कितनी थी यहाँ पे, देखिए हमारे पास वैल्यू निकल के आई थी फोर माइनस थ्री और ये माइनस टू और ये वन।
तो यहाँ पे देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एक रिजल्ट निकल के आता है कि एक चीज़ नोटिस कीजिए, ये हमारा जो कॉलम यहाँ पे डायगोनल है, ठीक है, इस डायगोनल के एलिमेंट्स एडजॉइंट में इंटरचेंज हुए हैं। मीन्स वन था और ये फोर, तो फोर की जगह वन आ गया है और वन की जगह फोर आ गया है, ठीक। ये चीज़ आपको दिख रही है या नहीं दिख रही है? सेकेंड चीज़ आपने नोटिस की होगी, जो हमारा ये ये वाला जो डायगोनल है, ठीक है, इसके जो एलिमेंट्स हैं इसमें केवल और केवल साइन चेंज हुआ, पोजीशन नहीं चेंज हुई। ये टू था, ये माइनस टू हो गया, ये थ्री था, ये माइनस का थ्री हो गया। तो यहाँ पे एक और रिजल्ट निकल के आता है, अगर हमें एडजॉइंट चाहिए होगा, ठीक है, किसी भी मैट्रिक्स टू क्रॉस टू की बात मैं कर रहा हूँ, टू क्रॉस टू, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, ये वाला जो डायगोनल है इसमें केवल और केवल इंटरचेंज होंगे, एलिमेंट्स क्या हो जाएंगे, इंटरचेंज हो जाएंगे। और जो ये सेकेंड डायगोनल है, ठीक है, तो ये क्या हो जाएंगे, इसका साइन चेंज हो जाएगा, केवल और केवल एलिमेंट्स का साइन चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे रिजल्ट निकल के आता है। ये जो दो डायगोनल्स हमारे पास मिले हैं, तो याद रखिएगा ये वाला जो डायगोनल है इसमें केवल और केवल क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंटरचेंज हो जाएगा एलिमेंट्स, और ये जो सेकेंड डायगोनल है इसमें साइन चेंज हो जाएंगे, पोजीशन चेंज नहीं होगी, ठीक है। तो ये most important two cross two के लिए एक शॉर्ट ट्रिक थी एडजॉइंट निकालने की, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे थ्री क्रॉस थ्री, जैसा कि हमने आप, आपको बताया कि थ्री क्रॉस थ्री का भी एक एग्जांपल लेंगे। तो यहाँ पे मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, छोटा एग्जांपल लूँगा, सपोज that one zero one, ठीक है, जीरो वन वन, और यहाँ पे लिख लीजिए वन जीरो जीरो, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, इसका एडजॉइंट चाहिए। तो नंबर वन तो हम निकालेंगे इसका को फैक्टर मैट्रिक्स। तो को फैक्टर मैट्रिक्स देखिए यहाँ पे कैसे निकलेगी, तो वन का निकालेंगे को फैक्टर, तो ये हो जाएगा वन जीरो जीरो जीरो, ये तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक। तो स्टूडेंट्स देखिए ये हमारे पास क्या आ गई, को फैक्टर मैट्रिक्स आ गई यहाँ पे हमारे पास, ठीक है। तो ये को फैक्टर मैट्रिक्स हमारे पास आ चुकी है। अब हमें क्या चाहिए, इसका एडजॉइंट चाहिए। तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसका एडजॉइंट जब निकालेंगे तो क्या कर देंगे, इसका ट्रांसपोज कर दीजिए कर दीजिए, ठीक है। तो zero minus one minus one, ये जीरो माइनस वन जीरो, और ये वन, ये माइनस वन, और यहाँ पे ये वन, ठीक है। तो जीरो माइनस वन, ठीक है स्टूडेंट, तो देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, सबसे पहले कोफैक्टर मैट्रिक्स निकाली, फिर उसका क्या कर दिया हमने, ट्रांसपोज कर दिया, वही हमारा क्या आ जाता है, एडजॉइंट ऑफ दैट मैट्रिक्स। ठीक है, तो ये तो एडजॉइंट हो गया थ्री क्रॉस थ्री की। फिर उसके बाद हमारा आता है adjoint of a diagonal matrix is a diagonal matrix. तो ये प्रॉपर्टी होती है डायगोनल मैट्रिक्स का एडजॉइंट हमेशा ही डायगोनल मैट्रिक्स निकल के आता है। तो इसको टू क्रॉस टू से हम समझेंगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो टू क्रॉस टू से हम समझेंगे तो आप आसानी से समझ जाएंगे। तो सपोज that A zero zero और ये बी ले लिया, ठीक है। तो आपको पता है टू क्रॉस टू में क्या होता है, नंबर वन अगर हमें एडजॉइंट निकालना है तो ये वाला जो डायगोनल होता है इसको क्या करते हैं, इसके एलिमेंट्स को हम इंटरचेंज कर देते हैं, ठीक है। तो ये बी है, ये, ये यहाँ पे ए आ जाएगा, ठीक है। बाकी ये जो हमारा सेकंड डायगोनल होता था इसका साइन चेंज करते थे। अब जीरो में कोई साइन चेंज होगा ही नहीं, जीरो का जीरो ही रहेगा। तो सिंपली देखें ये भी हमारे पास क्या आ गया, ये एक एडजॉइंट जो आया हमारे पास इसका एडजॉइंट ऑफ ए, ये भी हमारे पास क्या है, डायगोनल मैट्रिक्स ही है, ठीक है। तो डायगोनल मैट्रिक्स का एडजॉइंट हमेशा कैसा होता है, डायगोनल मैट्रिक्स ही होता है। उसके बाद सेकंड प्रॉपर्टी हमारी आती है adjoint of identity matrix is identity matrix. तो इसको भी हम टू क्रॉस टू से समझेंगे कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स का जो एडजॉइंट होता है वो भी आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही आता है। तो सपोज that हमने यहाँ पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स में क्या होगा, वन जीरो जीरो वन, ठीक है। इसका एडजॉइंट निकालेंगे तो इसका एडजॉइंट निकालने के लिए आपको पता ही है कि इस डायगोनल के एलिमेंट्स को क्या करेंगे, इंटरचेंज कर देंगे। तो ये वन, ये वन, वन वन में कुछ इंटरचेंज क्या है वही रहेगा और इनका साइन चेंज हो जाएगा सेकंड डायगोनल जो है हमारे पास, तो ये जीरो का जीरो ही रहेगा, साइन इसमें कोई चेंजेस आएंगे नहीं। तो देखिए यहाँ पे आइडेंटिटी का हमने जब निकाला यहाँ पे एडजॉइंट तो ये क्या रहा, आइडेंटिटी ही रहा। तो इसी तरीके से टू क्रॉस टू हो चाहे थ्री क्रॉस थ्री हो, आइडेंटिटी हमेशा आइडेंटिटी मैट्रिक्स में ही रहेगी, उसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे उसके एडजॉइंट में, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी थी प्रॉपर्टी नंबर टू। उसके बाद प्रॉपर्टी नंबर थ्री आती है कि adjoint of a scalar matrix is a scalar matrix. तो कोई भी अगर स्केलर मैट्रिक्स है तो उसका एडजॉइंट भी क्या होगा, स्केलर मैट्रिक्स ही होता है, ठीक है। तो सपोज that ए ले लिया हमने और ये जीरो ले लिया, यहाँ पे जीरो ले लिया, यहाँ पे भी हमने ए ले लिया, तो ए यहाँ पे कोई क्या है, स्केलर है, ठीक है। तो अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसका एडजॉइंट निकालिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये इंटरचेंज हो जाएंगे, तो ए ए ए ही रहेगा यहाँ पे, ए और ए, और जीरो जीरो को इंटरचेंज कर दीजिएगा तो ये जीरो और जीरो ही रहेगा। तो यहाँ पे देखा आपने जिस तरीके से हमारे जो मैट्रिक्स ए था उसी तरीके से एडजॉइंट ऑफ ए आ रहा है, मीन्स दोनों सेम है। तो चाहे टू क्रॉस टू हो चाहे थ्री क्रॉस थ्री हो, हमेशा हमारा उसका एडजॉइंट क्या रहेगा, स्केलर मैट्रिक्स का स्केलर मैट्रिक्स ही रहेगा और सेम रहेगा, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट तीन प्रॉपर्टीज़ थी एडजॉइंट की, कि डायगोनल मैट्रिक्स का एडजॉइंट क्या होता है, डायगोनल ही होता है। आइडेंटिटी मैट्रिक्स का एडजॉइंट क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही रहती है। स्केलर मैट्रिक्स का एडजॉइंट क्या होता है, स्केलर मैट्रिक्स ही रहता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में इतना ही था एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स, ठीक है। इसमें हमने आपको सारी प्रॉपर्टीज़ बता दी, तीन जो प्रॉपर्टीज़ थी मैट्रिक्स की, और आपको डिटर्मिनेंट सॉरी, आपको एडजॉइंट कैसे सॉल्व करना है, कैसे निकालना है टू क्रॉस टू और थ्री क्रॉस थ्री का, तो आप याद रख लीजिएगा कि पहले तो कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालेंगे, उसका ट्रांसपोज कर दीजिए, वो हमारा क्या आ जाता है, एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स निकल के आ जाता है। उसके बाद हमने सिंगुलर मैट्रिक्स और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स भी बता दिया। सिंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है, जिसका डिटर्मिनेंट जीरो आ जाए, और नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स क्या होते हैं, जिसका determinant not equal to zero आ जाए। तो इतना आज के इस लेक्चर में हमने पढ़ा। नेक्स्ट लेक्चर में हम कुछ थ्योरम्स पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा जो एडजॉइंट टॉपिक होगा जो वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद एक लेक्चर और लगेगा, उसके बाद हमारा जो एडजॉइंट टॉपिक है पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे कंटिन्यू करेंगे। तो स्टूडेंट्स, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिए और अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिएगा। तो स्टूडेंट्स, मिलेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thanks for watching, have a good day.